नमस्कार दोस्तों, राइट मेडिसिन चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, ये चानल आपको समय समय पर हर मेडिसिन के बारे में सही जानकारी देता रहेगा हम लोगों की जिंदगी में कई बार ऐसा होता है कि जानकारी के अभाब में हम न खुद का इलाज कर पापे हैं और न किसी को सही सलाह देबापे हैं तथा छोटी छोटी बिमारियों के लिए हजार और रूपे खर्च कर देते हैं दोस्तों सही जानकारी और सही सलाह के लिए आप Right Medicine शानल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं. फटे पैरों फाठी एडियां दर्थ करने के अलावा काफी अजीब भी दिखती हैं जो लोग कठिन प्रकार के काम करते हैं तथा पैरों को पानी में ज्यादा देर तक रखते हैं उन्हें इस समस्या का काफी सामना करना पड़ता है ये समस्या आम तोर पर ठंड के मौसम में ह हो जाती है आम तोर पर जिनकी उम्र 24 साल से ज्यादा है उन्हें यह समस्या ज्यादा होती है परंतु अगर देखा जाए तो इस समस्या का उम्र से कोई लेना देना नहीं होता फटी एडियों के मुखे लक्षन लाल पुन खोजली जलन एवं तवचा की पर्तों का निकलना होता है अगर इसका समय से उपचार ना किया गया तो इससे गहरी दरारें खुन निकलना तथा असहनिय दर्थ जैसी समस्याएं सामने आ सकती है इस समय एडियों के पास की तवचा काफी कड़ी हो जाती है पैरों के नीचे कई दरारें दिखने लगती है तवचा के उपरी भाग के से कुड़ने से यह खिंचती है जिससे खुजवी हो सकती है इसलिए एरपेक्स लाबरेटोरीज के सोल के क्रीम का उप्योग शुबह शाम करें फाटी एलिया के लिए ये बेस्ट क्रीम है ये किसी भी मेडिकल स्टोर में उपलब्ध है झाल